Hello everyone, welcome back to my channel npfood's और मैं हूं आपकी दोस्त पूजा। आज हम कुछ बनाएंगे नया। तो आज हम बनाने वाले हैं आलू कोफ्ते की नई सब्जी, लेकिन इसमें हमें नए तरीके से कोई आलू वो करने की ज़रूरत नहीं है। पुराने वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आलू की जो जीरा आलू की सब्ज़ी होती है उससे हम एक नई सब्ज़ी कैसे बनाएंगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, बहुत ही अच्छी लगती है। तो मैंने यहाँ पर जो हमारी जीरा आलू की सब्ज़ी बची हुई थी उसको ली है। यहाँ पर मैं चार से पाँच लोगों के लिए सब्ज़ी बना सकती हूँ इतने आलू से। तो मैंने यहाँ पर जो हमारा मेशर होता है उससे हम इस तरीके से जो हमारे जीरा आलू है जो बाई क्यूब में होते हैं उसे हम बहुत अच्छे से मैश कर लेंगे। पूरे जो आलू है उनके एकदम बॉल्स बनाने हैं हमको, तो हम अच्छे से उनके टुकड़े जो है उनको एकदम अच्छे से मैश कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे आलूओं को अच्छे से मैश कर लिया है और मैं इससे पहले आपको बताना भूल गई कि जो हमारे कड़ी पत्ता वगैरह है आप सब्जी में से ही निकाल लें, ताकि जो हम बॉल्स बनाएंगे उसमें हमें कोई प्रॉब्लम ना हो। पर मैं भूल गई थी, इसलिए मैं अब निकाल रही हूँ जो मुझे दिख रहे हैं। बाकी आप पहले ही इसे निकाल लें। और जो हमारी सब्जी है वो पहले से ही मसाले वाली है, तो हमें इसमें ज़्यादा मसाले ऐड नहीं करना है। हमें कोफ्ता बॉल्स बनाने के लिए इसमें क्या-क्या ऐड करना है तो आगे देखिए मैं क्या-क्या ऐड कर रही हूँ इसमें। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे मैदा। तो मैंने यहाँ पर दो टेबल स्पून, बड़ी दो टेबल स्पून मैदा लिया है। तो यहाँ पर मैं अभी ले रही हूँ एक चम्मच चाट मसाला और आधी चम्मच नमक। मेरी सब्ज़ी में थोड़ा नमक कम था इसलिए मैंने आधी चम्मच लिया है। आप ज़्यादा नमक ना डालें, इससे थोड़ा कम डालें या फिर अपने स्वाद के अनुसार डालें। अच्छे से मिलाने के बाद हम देखेंगे कि जो हमारे आलू और मैदा है वो अच्छे से बाइंड हो रहे हैं, वरना हम इसमें एक चम्मच मैदा और डालेंगे। तो मुझे यहाँ पर लग रहा है कि मुझे यहाँ पर थोड़ा सा मैदा और डालना चाहिए, ये अच्छे से बाइंड नहीं हो रहा है, आलू ज़्यादा है, इसलिए मैं यहाँ पर एक चम्मच मैदा और डाल रही हूँ और इसे अच्छे से मिला लेंगे। और उसके बाद हमारी जो कोफ्ता बॉल्स है वो बनाकर हम रेडी करेंगे। तो मैंने यहाँ पर मैदा मिलाकर इसे अच्छे से मिला दिया है जो हमारी सब्जी के लिए हम आलू का वो मैश बना रहे हैं। तो अभी मैं हैंड वॉश करके आपको बॉल्स बन, बताऊंगी। थोड़ा सा हम हाथों पर लगाएंगे ऑयल और हमारे जो कोफ्ता बॉल्स है वो बनाना स्टार्ट करेंगे। थोड़ा सा नरम होता है इसलिए टेंशन ना ले, जो हमारी कोफ्ता बॉल्स है वो बहुत अच्छी बनेगी, बहुत अच्छे से फ्राई होगी। तो हमारी जो कोफ्ता बॉल्स है देखिए कितने अच्छे से बन, बनी है। तो बस ऐसे ही सारी कोफ्ता बॉल्स बना लूँगी। आप ध्यान रखें कि जो हमारा आलू है वो इतना ज़्यादा वो नहीं होना चाहिए, न इतना नरम भी नहीं होना चाहिए और इतना ज़्यादा मैदा डालने से अंदर से वो कच्चापन रह जाएगा, इसलिए हमें ज़्यादा भी मैदा नहीं मिलाना है। सिर्फ अच्छे से हमारा जो आलू है वो बाइंड हो जाए इतना ही मैदा मिलाना है। तो मैंने यहाँ पर तीन चम्मच मिलाया था मैदा। देखिए कितने अच्छे से जो हमारी कोफ्ता बॉल्स है वो बन रही है। आप आपके साइज़ के अनुसार कोफ्ता बॉल्स बनाएं, छोटे बड़े जिस जैसा आपको लगे। मैंने यहाँ पर सारी बना के रख ली है। एक पेन लिया है, उसमें मीडियम हॉट ऑयल गर्म करने को रखा है। मीडियम हॉट हो जाने के बाद हम डालेंगे हमारी कोफ्ता बॉल्स। ज़्यादा हाई फ्लेम पर हमें ऑयल को गर्म नहीं करना है, वरना जो हमारी कोफ्ता बॉल है वो अंदर से नहीं पकेगी और सिर्फ बाहर से फटाफट से पक जाएगी। तो इसलिए हम मीडियम हॉट ऑयल गर्म करेंगे और धीरे-धीरे करके जो हमारी कोफ्ता बॉल्स है वो सारी डाल देंगे।
तो सारी कोफ्ता बॉल्स डल जाने के बाद हम इन्हें अच्छे ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो हम ऐसे फोक की मदद से इन्हें हिलाते हुए, क्योंकि हमारा जो आलू है वो एकदम नरम होता है ना, इसलिए फोक की मदद से हम इसे हिलाते हुए अच्छे से ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो आप ध्यान रखें कि आप कैसे पैन में, मैंने यहाँ पर पैन लिया है, आप चाहे तो इसे कढ़ाई में भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन अगर ऐसे पैन में आप करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि जो हमारी कोफ्ता बॉल्स होती है वो थोड़ी नरम होती है, इसलिए अगर हम इसे ऐसे चौड़े पैन में फ्राई करेंगे तो टूटती नहीं है, बहुत अच्छे से फ्राई हो जाती है। और थोड़ी देर बाद ये अपने आप ऐसे हिलने लग जाएगी, मतलब टूटेगी नहीं है, थोड़ी देर फ्राई हो जाएगी उसके बाद। तो ऐसे ही मैं फोक की मदद से हिलाते हुए जो हमारी कोफ्ता बॉल्स है उनको सबको फ्राई कर लूँगी। देखिए कितना अच्छा कलर आया है, बहुत अच्छे से सुनहरी होने तक ये फ्राई हो गई है। और अब हम इन्हें निकाल लेंगे फटाफट से। तो जो मैदा है वो अच्छे से क्रिस्पीपन देता है हमारी कोफ्ता बॉल्स को बाहर से, और आलू बहुत अच्छा टेस्ट देता है, क्योंकि इसमें सारे मसाले मिले हुए थे। हम बची हुई सब्जी से जो हमारी एक नई सब्जी है वो बना रहे हैं, तो ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, बहुत अच्छी लगती है, एकदम रिच फ्लेवर वाली। आप इसे ज़रूर ट्राई करना।
बहुत अच्छी बनती है ये सब्ज़ी। और आप इस तरीके से सब्ज़ी बनाएंगे तो सबको लगेगा कि आप कुछ नया बना रहे हैं। और जो हमारी पुरानी सब्ज़ी होती है वो सबको खाने में ऐसा लगता है कि हम वही सब्ज़ी खा रहे हैं, लेकिन जब हम उसी सब्ज़ी से एक नई सब्ज़ी बनाएंगे तो सबको बहुत अच्छी लगेगी और बहुत सब बहुत अच्छे से खाते भी हैं। तो इसी तरीके से मैंने सारे हमारे कोफ्ता बॉल्स को फ्राई करके निकाल लिया है। अब इसी पैन में हम ग्रेवी के लिए कुछ मसालों को सेलो फ्राई करेंगे। तो चलिए फटाफट से मैंने यहाँ पर रफली सब कुछ चॉप करके रखा हुआ है। तो अभी मैं इसमें से ऑयल निकाल दूंगी और इसी पैन में हम हमारा जो ग्रेवी है उसके लिए मसाले तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं दो लौंग, एक छोटी इलायची। हमें ज़्यादा इसमें मसाले ऐड नहीं करना है, बहुत ही नॉर्मल और बहुत ही क्रीमी टेस्ट वाली यहाँ पर हम बना रहे हैं सब्जी। तो चार से पाँच मैंने यहाँ पर ली है काली मिर्च और एक छोटा सा दाली, दाली, दालचीनी का टुकड़ा लिया है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़े से कड़ी पत्ता, पाँच से सात लहसुन की कलियाँ और तीन हरी मिर्च को मैंने ऐसे लंबे लंबे चॉप कर लिया है। चार बड़े प्याज को मैंने ऐसे रफली चॉप किया है और सबको अभी सेलो फ्राई करेंगे। तो प्याज हमारा हल्का सा ब्राउन होगा तब तक हमको इसे ऐसे ही हिलाते हुए सेलो फ्राई करना है। इस तरीके से हम पहले से ही मसालों को अच्छे से सेलो फ्राई कर लेते हैं तो हमारी जो ग्रेवी होती है उसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। अभी प्याज को पकाने के लिए मैंने इसमें डाला है आधी चम्मच नमक। तो नमक हम सभी दूर उनके मसालों के हिसाब से डालेंगे। यहाँ पर मैंने सिर्फ आधी चम्मच इसलिए डाला है क्योंकि इस ग्रेवी के लिए मुझे आधी चम्मच नमक चाहिए। कोफ्ता बॉल्स में भी हमारा नमक है तो हम सब दूर टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा-थोड़ा नमक ऐड करते जाएंगे। मैंने यहाँ पर थोड़े लिए हैं पीनट्स, यहाँ पर मैंने थोड़े ही लिए हैं। आप चाहे तो पीनट्स स्किप करके यहाँ पर पाँच सात, पाँच से सात काजू भी डाल सकते हैं। काजू डालने से भी इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। पीनट्स डालने से जो कलर होता है उसमें थोड़ा क्रीमीनेस आ जाती है, जो एकदम ग्रेवी जो रेड कलर की होती है वो नहीं होती है, थोड़ा कलर डाउन हो जाता है। तो हमें वैसी बनानी है, इसलिए मैंने पीनट्स थोड़े डाले हैं। आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। एक चम्मच मैंने डाला है अदरक और लहसुन का पेस्ट, यही डाला है ताकि जो अदरक लहसुन का कच्चापन है वो निकल जाए। दो बड़े टमाटर को मैंने रफली चॉप किया है और उसे भी अब यहाँ पर हम डाल देंगे और तीन से चार मिनट के लिए ऐसे ही हिलाते हुए पकाएंगे।
तो हमारे जो प्याज है वो ब्राउन होगा, तब तक हमें इसे पकाना है। मैंने इसे दो मिनट के लिए लीड से ढक दिया है। अभी देखिए ये हमारे जो प्याज है वो भी अच्छे से पक गए हैं और जो टमाटर है उनकी स्किन जो है वो भी निकल रही है। तो अब हमें देखना है कि जो हमारे टमाटर है वो भी सेलो फ्राई हो गए हैं और प्याज भी हमारे हल्के से ब्राउन हो गए हैं। तो ये अब हमारी सात मिनट तक मैंने इस जो हमारी ग्रेवी के इंग्रेडिएंट हैं इनको पकाया है। तो अभी ये पक गए हैं। इसके बाद हम अब इसे ठंडा करके मिक्सी में पीस लेंगे। तो इसे मैं ठंडा होने के लिए रख दूँगी, गैस की फ्लेम ऑफ कर दूँगी और फिर इसे हम पीस लेंगे। तो देखिए ये पक चुके हैं। बस अब फटाफट से ठंडा करके हम इन्हें पीस लेंगे। आप मिक्सी के जार में इसे गरम-गरम बिल्कुल ना पीसे, वरना जो हमारा मिक्सी का जार है वो निकल जाएगा ढक्कन। तो इसे थोड़ा ठंडा होने दें, उसके बाद ही इसे पीसे। और इस तरीके की जो मिक्सी होती है उसमें अगर थोड़ा हल्का सा गर्म होता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। नॉर्मल मिक्सी जो होती है उसमें आप इसे गरम-गरम बिल्कुल ना पीसे। तो पाँच से सात मिनट के लिए इसे अच्छे से ठंडा होने दें, उसके बाद पीसे। अगर पीसने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है तो आप थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। तो अच्छे से पीसने के बाद अब हम फटाफट से हमारी जो सब्जी है उसका बघार करेंगे। तो हमारी जो ग्रेवी है वो पक गई है और अब मैं फटाफट से बघार करूँगी। मैंने यहाँ पर दो टेबल स्पून ऑयल लिया है जिसे गर्म करने को रख दिया है। अब इसमें डालेंगे हम एक चम्मच घी। तो घी डालने से जो हमारी सब्जी है उसका टेस्ट और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा और ज़्यादा बढ़ जाएगा। बहुत ही एकदम जैसे आप होटल में खाते हैं ना, बस बिल्कुल वैसे ही सब्जी बनाने वाले हैं हम। तो आधी चम्मच डाली है राई, आधी चम्मच डालेंगे जीरा और मीडियम हॉट ऑयल करा है मैंने यहाँ पर, आधी चम्मच डालेंगे हींग। और अभी हमें इसमें दूसरा कुछ नहीं मिलाना है, जो हमने ग्रेवी तैयार की है फटाफट से वही हम ग्रेवी यहाँ पर डाल देंगे। तो देखिए हमारी जो ग्रेवी का कलर है वो एकदम कितना अच्छा आया है। तो मैंने यहाँ पर हमारी ग्रेवी डाल दी है और अब हम इसे तीन मिनट के लिए ग्रेवी को पका लेंगे ताकि इसमें से ऑयल स्प्रेड हो जाए। तो हम इसे मीडियम फ्लेम पे पकाते हुए अब जो बाकी के दूसरे मसाले हैं वो ऐड करेंगे। इसे तीन मिनट तक हमें पकाना है ताकि इसमें जो पानी है वो अच्छे से वो, वो हो जाए, चला जाए। और अब इसमें डालेंगे हम घर के कुछ मसाले। तो आधी चम्मच डालिए मैंने हल्दी, आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। मैंने यहाँ पर देगी लाल मिर्च पाउडर यूज़ किया है, आप चाहे तो कश्मीरी लाल मिर्च भी यूज़ करें, लेकिन इससे सब्ज़ी का जो हमारी कलर है वो थोड़ा ज़्यादा रेड हो जाएगा और मुझे वैसा नहीं चाहिए। आप चाहे तो कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ ज़रूर करें अगर आपको ज़्यादा लाल पसंद हो तो। और बस इसे हम एक मिनट के लिए पकाएंगे। और अब हम इसमें डालेंगे हमारी जो ग्रेवी है उसके लिए नमक डालेंगे, दो जो दूसरा हमने सामान डाला है उसके लिए, और फिर थोड़ा सा अगर आप चाहें तो टेस्ट करके नमक डाल सकते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट, हमने यहाँ पर पानी को थोड़ा सा गर्म कर लिया है ताकि जो हमारी ग्रेवी है उसका कलर एकदम डल ना हो। आप कोई सी भी ग्रेवी बनाए तो ध्यान रखें उसमें हल्का सा गर्म पानी करके डालेंगे तो आपकी जो सब्जी है उसका कलर एज it is होगा और बहुत अच्छा कलर आएगा। उसके मसाले जो है वो बहुत अच्छे से कलर करेंगे। तो हमने यहाँ, मैंने यहाँ पर डेढ़ कप पानी लिया है जिसको मैंने गर्म करके रखा था। आप धीरे-धीरे करके आपको जितनी गाढ़ी या पतली ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। मैंने डेढ़ कप पानी यूज़ किया था, मैं चार लोगों के लिए बना रही हूँ, तो उस हिसाब से डेढ़ कप पानी में ये सब्ज़ी बहुत आराम से बन जाएगी। तो अभी धीरे-धीरे करके मिलाते हुए मैं धीरे-धीरे करके पानी डाल रही हूँ और आप देख सकते हो मैंने आपको जैसे बताया कि मुझे रेड वाली जो सब्जी होती है बहुत ज़्यादा वैसे नहीं चाहिए, मैं एकदम होटल स्टाइल में बना रही हूँ, एकदम क्रीमी वाली, तो उस हिसाब से मेरी सब्जी का कलर बहुत अच्छा आया है। तो आप भी ऐसी बची हुई सब्जी का ज़रूर सब्जी, ऐसे नई सब्जी बनाना ट्राई करें, बहुत अच्छी लगती है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि आपने अगर बनाई तो आपकी सब्ज़ी कैसी बनी और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो मैंने यहाँ पर सारा पानी डाल दिया है और हमारी जो ग्रेवी है वो उबल गई है। तो अभी हमारे जो कोफ्ता बॉल्स हैं वो सब मैं हमारी सब्ज़ी में डाल दूँगी। और फटाफट से एक नई बहुत ही अच्छी शानदार रेसिपी बनकर रेडी है, बहुत ही अच्छी लगती है। इस तरीके की सब्ज़ी बनाई है जो हमने बची हुई सब्ज़ी से, तो सब इसे बहुत पसंद करते हैं, आप ज़रूर ट्राई करना। तो देखिए हमारी जो कोफ्ता बॉल्स है मैंने डाल दी है और अब हमारी कोफ्ता बॉल्स को थोड़ा अच्छे से मिक्स हो जाए इसलिए मैं इसे ढक दूंगी दो मिनट के लिए। उसके पहले हम इसमें डाल देंगे फ्रेश क्रीम लिया है मैंने यहाँ पर, दो बड़े चम्मच डाल रही हूँ मैं ताकि इसका फ्लेवर और अच्छा आए, एकदम क्रीमी क्रीमी फ्लेवर आए। तो मैंने यहाँ पर फ्रेश क्रीम डाला है दो चम्मच और इसे अच्छे से मिला देंगे। और उसके बाद हम इसमें डाल इसे दो मिनट के लिए ढककर रख देंगे ताकि जो हमारी कोफ्ता बॉल्स है वो अच्छे से पूरी ग्रेवी में मिल जाए और उसमें भी पूरी ग्रेवी अच्छे से ऑब्जर्व हो जाए। वैसे भी हमारी कोफ्ता बॉल्स इतनी कड़क नहीं है, बहुत अच्छी टेस्टी एकदम फ्लफ़ी फ्लफ़ी बहुत अच्छी है, तो हमें इसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत भी नहीं है।
फिर भी इसे हम दो मिनट के लिए ढकेंगे ताकि जो हमारी कोफ्ता बॉल्स है वो ग्रेवी में अच्छे से मिल जाए। तो हमारी जो सब्जी है वो बनकर रेडी है। आप हरा धनिया धनिया डाल के सर्व करें, मुझे नहीं डालना था, बट बहुत अच्छा लगता है अगर डालते हैं तो। तो देखिए हमारी एक बची हुई सब्जी से नई सब्जी बनकर रेडी है। मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ गर्मा गर्म। आप इसे किसी के साथ भी इंजॉय करें, पराठा, रोटी, सब्जी, पूरी, किसी के साथ भी बहुत अच्छी लगती है। नान बनाए उसके साथ भी अच्छी लगती है। तो होटल स्टाइल क्रीमी हमारी जो कोफ्ता बॉल्स है, कोफ, aloo kofta की जो हमारी सब्जी है वो बनकर रेडी है। मैं इसे थोड़ा सा क्रीम डालकर सर्व कर रही हूँ, थोड़ा सा इसे अच्छा लुक दे रही हूँ। तो हमारी जो सब्जी है वो बनकर रेडी है। तो इन्जॉय कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए। Thank you.